सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल ACEuplife को, दबाइए बेल आइकॉन और पाइए लेटेस्ट वीडियोस की जानकारी। हमारे मन में बचपन से एक चीज़ डाल दी गई कि गणित लोगे, मैथमेटिक्स ली तो तुमको बीटेक करना है, इंजीनियर बनना है, बायोलॉजी ली तो तुमको एमबीबीएस करना है, डॉक्टर बनना है। और इन्हीं दो स्ट्रीम के बीच हमारा जीवन झूलता रहता है। क्या केवल ये दो ही स्ट्रीम्स हैं? ऐसा नहीं है। अगर आपने बायोलॉजी ली है, अगर आप बायोलॉजी लेकर इंटरमीडिएट करते हो तो एमबीबीएस के अलावा आप कहीं पर pharmacy का डिप्लोमा कर सकते हैं। pharmacy का डिप्लोमा जब आप करते हैं तो गवर्नमेंट जॉब भी कर सकते हैं, प्राइवेट जॉब भी कर सकते हैं, और कुछ ना करें तो अपना मेडिकल स्टोर खोल सकते हैं। आपको मालूम है कोई मेडिकल स्टोर खोलने के लिए pharmacy के डिप्लोमा की ज़रूरत होती है। आप फिजियोथेरेपिस्ट बन सकते हो। तमाम प्रकार के स्पोर्ट्स इंजरी होती हैं, आपने देखा होगा हर टीम के साथ आजकल स्पोर्ट्स Physio चलता है और वो हाईली पेड होता है। स्पोर्ट्स फील्ड में जा सकते हो Physio में, और नहीं तो नॉर्मल कहीं जॉब भी कर सकते हैं और अपना फिजियोथेरेपी सेंटर भी खोल सकते हैं। लैब टेक्नीशियन का इसी तरह कोर्स होता है। जो पैथोलॉजिकल लैब्स होती हैं उसमें जो लोग चेक करते हैं आपके ब्लड सैंपल वगैरह को, वो एक कोर्स होता है। एक अच्छे एवेन्यूज़ हैं एमबीबीएस के अलावा बायो साइड में। आप मैथमेटिक्स लेते हो तो आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की, बायो वाला भी कर सकता है, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर सकते हो, एसएससी की तैयारी कर सकते हैं आप, बैंक की तैयारी कर सकते हैं, रेलवे की तैयारी कर सकते हैं, और तमाम प्रकार के जो गवर्नमेंट के, स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट और जो पब्लिक सेक्टर है उसमें तमाम प्रकार के अपॉइंटमेंट्स निकलते हैं, उसमें आप अप्लाई कर सकते हो। आप एग्रीकल्चर फील्ड में जा सकते हो। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज से जो बच्चे बीएससी या एमएससी करके निकलते हैं, ये 100% एम्प्लॉयमेंट रहता है, इनका प्लेसमेंट होता है। जो दवा बनाने वाली कंपनी होती है, पेस्टिसाइड्स बनाने वाली, जो agriculturre फील्ड की कंपनियां होती हैं, खाद बनाने वाली, बीज बनाने वाली कंपनियां, ये यूनिवर्सिटी से सीधे सीधे बच्चों को प्लेस करती हैं। और आपको बताऊं, जो पीसीएस के एग्जाम होते हैं उसमें agriculturre की सीट्स रिजर्व रहती हैं कि इतने परसेंट वो agriculturre के फील्ड के बंदे लेंगे। जो कृषि रक्षा अधिकारी, इस तरीके के पोस्ट उनकी रहती हैं, गस्टेड पोस्ट रहती हैं। दो फील्ड्स में कभी भी रिसेशन नहीं आएगा। रिसेशन माने डाउनफॉल आना। एक है agriculturre, जो कि आदमी खाना जरूर खाएगा, और दूसरा है education, पढ़ेगा जरूर। आप टीचिंग में जा सकते हो, आप साइंस करके भी टीचिंग में जा सकते हो, बायो पढ़ के भी जा सकते हो, मैथमेटिक्स पढ़ के भी जा सकते हो। अगर आर्ट साइड या ह्यूमैनिटीज़ लिए आपने तो आप टीचिंग में जा सकते हो। dled कर सकते हैं, bed कर सकते हैं। आगे चल के अगर आप हायर स्टडीज़ करना चाहो तो आप phd कर सकते हो। तो किसी डिग्री कॉलेज में आपका प्लेसमेंट हो सकता है, net क्वालिफाई करके आप प्लेस्ड हो सकते हो। जो किसी भी दृष्टि से डिग्री कॉलेज की नौकरी शायद बेस्ट नौकरी मानी जाती है। आप सिविल की तैयारी कर सकते हो, सिविल सर्विसेज की तैयारी आप कर सकते हो। और सिविल सर्विसेज की तैयारी करने में जितने भी आप अखबार में पढ़ते होंगे, न्यूज़पेपर में, लोग सेलेक्ट होते हैं, चाहे वो आईआईटी से ग्रेजुएट किए हुए हों, बीटेक किए हुए हों, चाहे मेडिकल से हों, वो ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट लेते हैं, वो हिस्ट्री लेते हैं, वो इकोनॉमिक्स लेते हैं। और लास्ट ईयर एक बंदे का सिलेक्शन हुआ, उसने सिविल में संस्कृत लेकर उसकी रैंक आई थी, संस्कृत सब्जेक्ट लिया उसने। तो इस तरीके से आप अपने career को बड़ा करके जरा देखिए, स्पैन बहुत बड़ा है। अगर आपका मन फैशन डिजाइनिंग का है, फैशन डिजाइनिंग के क्षेत्र में जा सकते हो, बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शंस हैं उसमें। इंटीरियर डिजाइनिंग का एक नया प्लेटफॉर्म डेवलप हुआ है जॉब का। जितने भी शोरूम्स हैं, जितने भी शॉप्स हैं और जितने भी अपार्टमेंट्स बन रहे हैं, मल्टी स्टोरीड हैं, सब अपना घर और शोरूम अब किसी इंटीरियर डेकोरेटर से डिजाइन कराते हैं। बहुत अच्छे वेन्यूज हैं इसमें। आर्किटेक्ट इसी से जुड़ा हुआ है।
फैशन डिज़ाइनिंग का क्षेत्र है, अपरेल डिज़ाइनिंग है, उसमें लेदर टेक्नोलॉजी है, छोटे छोटी चीज़ों को डिज़ाइन करना बहुत अच्छा एक फील्ड नया डेवलप हुआ है। अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं तो आप सीए कर सकते हैं, सीएस कर सकते हैं, आईसीडब्ल्यूए कर सकते हैं, टैली का कोर्स कर सकते हैं। टैली का कोर्स करने के बाद कहीं भी पार्ट टाइम जॉब आपको थोड़े थोड़े घंटों का मिल जाता है। जीएसटी चूंकि आ गई है इसलिए उस टाइप के भी कोर्सेज अब मार्केट में अवेलेबल हैं। ऐसे सॉफ्टवेयर आ गए हैं जिनकी ट्रेनिंग लेकर आप अच्छे तरीके से जीएसटी का काम कर सकते हैं। कंप्यूटर में हो सकता है आपकी रुचि हो, आप बीसीए करिए, एमसीए करिए, सॉफ्टवेयर डेवलप करिए, डेवलपमेंट में आइए। ग्राफिक डिजाइनिंग, तमाम प्रकार के जो कार्टून्स आप देखते होंगे, एनिमेशन, ये सारे कोर्स इस प्रकार के हैं जो आपको एक नया प्लेटफॉर्म देंगे। अपने टेस्ट के हिसाब से, अपनी रुचि के हिसाब से, अपने कैलिबर के हिसाब से अपने आप career को चूज करिए। मोदी जी ने की सरकार ने योग को बहुत बढ़ावा दिया है। कई यूनिवर्सिटीज़ में योगा इंस्ट्रक्टर के, योगा टीचर के कोर्सेज उन्होंने खोले हैं। इस फील्ड में बड़ा अच्छे जॉब के एवेन्यूज हैं, अपॉर्चुनिटीज़ हैं इसमें। और last but not the least, क्या कभी आपने किसी स्टार्टअप के माध्यम से एंटरप्रेन्योर बनने की सोची है? यानी कोई ऐसा काम जिसमें हम स्वयं 10, 20, 50 लोगों को नौकरी दे सकें, कोई बिजनेस स्टार्ट किया जाए और वो बिजनेस इस तरीके का हो कि अपने साथ साथ बाकी लोगों को भी हम एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकें। कोई फैक्ट्री हो सकती है, कोई इंडस्ट्री डाली जा सकती है, किसी की C&F ली जा सकती है, किसी की डीलरशिप ली जा सकती है। ये तमाम प्रकार के इस तरीके के काम हुए हैं जो अपने दिमाग में आने चाहिए। टूरिज्म इंडस्ट्री, भारत में टूरिज्म एक नया स्कोप डेवलप हो रहा है। अब जब टूरिज्म इंडस्ट्री डेवलप होती है तो उससे साथ कई सारे सेक्टर जुड़े होते हैं। उसके साथ होटल इंडस्ट्री डेवलप होती है, उसके साथ रेस्टोरेंट इंडस्ट्री डेवलप होती है, उसके साथ टूर पैकेजेस वाली जो टूरिज्म प्रोवाइड कराती हैं कंपनियां वो डेवलप होती हैं। इस तरीके के तमाम चीज़ें हैं, आप उनको सोचिए, अपने को एसेस करिए और अपने हिसाब से बेहतर career चूज करिए।